Hello दोस्तों, क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे। लेकर हाजिर हैं आपके लिए एक और इंपॉर्टेंट वीडियो। इस वीडियो में बातें करने वाले हैं हम Indian coast guard Navik DB GD और यांत्रिक की कट ऑफ के बारे में। आप में से बहुत भाइयों का हमारे पास कमेंट आ रहा था कि सर इस बार एग्जाम कट ऑफ क्या रहने वाली है, प्लीज़ इसके ऊपर वीडियो बना दीजिए। तो आपके लिए वीडियो लेकर हाजिर हैं, सब कुछ जानकारी हम कट ऑफ को लेकर देने वाले हैं। तो आप प्लीज़ वीडियो पूरा देखना, हो सके तो इस वीडियो लाइक कर देना, शेयर कर देना और आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि चैनल को आप सब्सक्राइब करे बिना मत जाना। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। मेरा नाम राम है, आप देख रहे हैं Gee Study. चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाफट। दोस्तों step by step cut off की पूरी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं, तो आप प्लीज़ वीडियो पूरा वॉच करना। पहले बात करते हैं हम नेविक डीबी की, ठीक है मेरे भाइयों। तो स्टेप बाय स्टेप लेकर चलेंगे, पहले डीबी की, जीडी की। तो डीबी में इस बार कितनी कट ऑफ जाएगी एक्सपेक्टेड हम आपको बताने वाले, कितने नंबर चाहिए पास होने के लिए एंड सेफ स्कोर क्या होने वाला है और Final Merit List में जगह बनाने के लिए कितने नंबर हमारे होने चाहिए। तो ये तो आपको पता है कि दसवीं पास के लिए वैकेंसी है, ऑल इंडिया वैकेंसी है आपकी, और साठ नंबर का ये पेपर आने वाला है आपका। और इस जो कि इसमें दे दिया है तीस नंबर आपके कंपलसरी चाहिए पास होने के लिए। यदि तीस से कम नंबर आते हैं आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, इस बात का ध्यान रखना। तो तीस नंबर तो चाहिए चाहिए आपको। यदि आप जनरल से आते हैं, ई डब्ल्यू एस से आते हैं, ओ बी सी से आते हैं, तो तीस नंबर हर हाल में चाहिए आपको साठ में से, यानी कि पचास परसेंट आपको पेपर क्वालिफाई करना होगा, तभी आपका सिलेक्शन होने वाला है। और सुनो मेरे भाइयों, एक बात हम आपको बता दें, अब आप सोच रहे हो कि सर हमारे साठ में से डीबी में तीस नंबर आ जाते हैं तो हमारा सिलेक्शन हो जाएगा, नहीं होने वाला है। ये पासिंग मार्क रख दिया दोस्तों। एक एग्जाम्पल हम आपको बता देते हैं, जैसे कि एक्स की कट ऑफ गई थी इस बार कि तैंतालीस कट ऑफ गई थी, लेकिन पासिंग मार्क कितना था, इंग्लिश में आपके दस नंबर, फिजिक्स में दस नंबर और मैथ में दस नंबर। तो ये देखा जाए तो तीस नंबर बैठ रहे हैं, लेकिन कट ऑफ कितना गया था तैंतालीस इस बार। एयरफोर्स एक्स की हम बात कर रहे हैं दोस्तों, इतना कट ऑफ गया था इस बार पासिंग कट ऑफ। तो आप इससे नज़रिए से देख सकते हैं कि कट ऑफ कितना रहने वाला है। ये तो आपको बता दिया है कि तीस नंबर तो आपके होने होने चाहिए, इससे कम हुए तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, नहीं आपका कट ऑफ में नाम आने वाला है। तो इस बात का आपका ध्यान रखना, लेकिन कट ऑफ इससे हाई जाने वाली है, ठीक है मेरे भाइयों। ऐसा मत सोचना कि तीस पर कट ऑफ लगने वाली है डीबी की, क्योंकि भाई सीट देखा जाए तो बहुत कम है, पचास सीटें कुल मिलाकर। इस पर भी नज़र होनी चाहिए हमारी, क्योंकि ऑल इंडिया वैकेंसी है पचास सीटें, तो कट ऑफ इसकी हाई जाने वाली है मेरे भाइयों। और कितनी जाने वाली है और टारगेट कितने नंबर का रखना है आपको, तो हम आपको बताएं आपका टारगेट कितना होना चाहिए, चालीस प्लस होना चाहिए, तभी कुछ बात बन सकती है और कट ऑफ में नाम आ सकता है। तो आपका चालीस से ऊपर ऊपर होना चाहिए, इकतालीस, बयालीस, तैंतालीस, चौवालीस, पैंतालीस, जितना आप टारगेट रख सकते हो उतना टारगेट रखना आपको, लेकिन चालीस से कम नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखना। यदि कम भी होता है तो भाई कोई चांस नहीं है कि आपका कट ऑफ में नाम आने वाला है। तो चालीस से आपका ऊपर ऊपर टारगेट होना चाहिए, पैंतालीस, या 50, इतना टारगेट रखना दोस्तों डीबी वालों को, ठीक है मेरे भाइयों। ये जानकारी हमने आपको बता दी है। आपके इतने नंबर आते हैं तो पूरे चांस हैं कि कट ऑफ में आपका नाम आने वाला है। तो 40, 45, 50 के बीच आपका टारगेट होना चाहिए। एंड एग्जाम में ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं, कुल मिलाकर 9-10 दिन है आपके एग्जाम में, परीक्षा में। तो जितना हो सके मेहनत करो, तैयारी करो, यही वक्त है कुछ कर दिखाने का, अभी नहीं तो कभी नहीं। तो डीबी की हमने कट ऑफ की पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी है, कितना रहने वाला है और कितना जा सकता है इस बार कट ऑफ और कितना आपको टारगेट रखना है। तो अब बात करते हैं जीडी की दोस्तों, इस बार कट ऑफ क्या रहने वाली है, कितने नंबर पास हो पाएंगे, मेरिट कितने में बनने वाली है। तो ये तो आपको पता होगा, यदि आप जीडी की तैयारी कर रहे हो तो सेक्शन फर्स्ट और सेकंड आपको दोनों ही क्वालिफाई करने होंगे, तभी आपका सिलेक्शन होगा। आपको डीबी का भी सेक्शन क्वालिफाई करना होगा, जीडी का भी। और ये जो आपका 60 नंबर का पेपर है, ये 50 नंबर का, तो कुल मिलाकर 110 नंबर का पेपर है ये। तो ये दोनों ही क्वालिफाई करने होंगे कंपलसरी, तभी आपका सिलेक्शन होने वाला है जीडी में। तो आप अच्छी तरह समझ गए होंगे जो हम आपको बताना चाह रहे हैं। तो इसमें तो आपके 60 में से 30 नंबर होने चाहिए और इसमें आपके 50 में से 20 नंबर होने चाहिए। देखा जाए तो 110 में से 30 प्लस 20 50, यानी कि 110 में से आपके 50 नंबर होने चाहिए। ये जीडी वालों के लिए पासिंग मार्क है इतना। यदि 50 से कम आते हैं तो आपका सिलेक्शन होगा ही नहीं। और हम आपको पहले ही बता दे रहे हैं कि इतना कम कट ऑफ नहीं जाएगा 50, तो ये तो पासिंग मार्क है जीडी वालों के लिए। 30 नंबर डीबी का, 20 नंबर जीडी का, कुल मिलाकर 50 नंबर पासिंग मार्क रख दिया दोस्तों डीबी वालों के लिए। लेकिन 110 में से आपके कितने नंबर होने चाहिए मेरिट लिस्ट में जगह बनाने के लिए, तो हम आपको बता दें टारगेट आपका 75 से ऊपर ऊपर होना चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए। ये तो हम आपको मिनिमम बता रहे हैं, 75 से ऊपर ऊपर होना चाहिए। डीबी में 45 नंबर का रखना, ठीक है। और जीडी में हम आपको बता दें 30 या 35 नंबर का आपको टारगेट रखना है। तो कुल मिलाकर 75 या 80 नंबर का यदि आप जीडी की तैयारी कर रहे हो तो इतना टारगेट होना चाहिए। इससे कम हुआ तो सिलेक्शन तो होगा ही नहीं, पहली बात हम आपको बता रहे हैं, ना ही कट ऑफ में नाम आने वाला, ना ही मेरिट लिस्ट में जगह बना पाओगे। तो कट ऑफ जो जाने वाली है इससे ऊपर ही ऊपर जाएगा। 110 में से आपके 90 प्लस तो होने चाहिए। वैकेंसी को देखा जाए वैकेंसी बहुत कम है। कट ऑफ दोस्तों इस बार हाई जा सकता है, क्योंकि इस बार इंडियन Coast Guard में सब कुछ नया है, नए सिरे चालू किया गया है। पहले ऐसा नहीं होता था, हाई हाई परसेंट पर बच्चों का एडमिट कार्ड आता था दोस्तों, गिने चुने बच्चे जाते थे और उनका सिलेक्शन होता था। लेकिन इस बार आईसीजी वालों ने दोस्तों बहुत बड़ा परिवर्तन कर दिया वैकेंसी में। सभी का एडमिट कार्ड आ चुका है और सही परीक्षा देंगे, ऑल इंडिया वैकेंसी है और पोस्ट देखा जाए तो कम है, तो इस वजह से आपकी कट ऑफ ज़्यादा जा सकती है। बाकी हमने आपको बता दिया कितना टारगेट रखना है डीबी वालों को, जीडी वालों को। डीबी का हम आपको बता दें 45 का दोस्तों आपका टारगेट होना चाहिए यदि आप डीबी की तैयारी कर रहे हो। और ये हम आपको मिनिमम बता रहे हैं, इतना टारगेट दोस्तों लेकर चलना है आपको 60 में से, तभी आपका मेरिट लिस्ट में नाम आने वाला है। और बाकी हमने जीडी का बता दिया है 75 से ऊपर ऊपर आपका टारगेट होना चाहिए 110 में से। इतना कट ऑफ दोस्तों इस बार जा सकता है जीडी वालों का, 110 में से 75, 80 या 85, 90 आपका दोस्तों इतने का स्कोर होना चाहिए, तभी आपका सिलेक्शन होने वाला है। और फाइनल की हम बात कर रहे हैं, इतना ही कट ऑफ जाएगा क्योंकि वैकेंसी को देखा जाए तो बहुत ज़्यादा कम है।
और दूसरी बात, इस बार सभी परीक्षा में बैठेंगे, सभी का एडमिट कार्ड आ चुका है। इस बार दोस्तों आईसीजी वाले सब कुछ नए सिरे से चला रहे हैं दोस्तों, कुछ भी हो सकता है, आपकी कट ऑफ कम भी जा सकती है और ज़्यादा भी। एंड नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ कि अपनी राय दो कि आपके अकॉर्डिंग कट ऑफ इसका क्या जाने वाला, ठीक है। नेविक डीबी वाले भी कमेंट करके बताओ और जीडी वाले भी। एंड रही बात यांत्रिक की, उससे हम अगली वीडियो में बता देंगे, टेंशन मत लो। इस वीडियो में हमने सेक्शन फर्स्ट और सेकंड के बारे में बातें की थी, जो डीबी का आता है और जीडी का आता है। तो हमने सब कुछ जानकारी दे दी है, कितना कट ऑफ रहने वाला है, कितने पास हो पाएंगे, टारगेट आपको कितने नंबर का रहना है, सेफ स्कोर कितना रहने वाला है और मेरिट लिस्ट में जगह बनाने के लिए कितने नंबर चाहिए। एंड मिनिमम दोस्तों हमने नंबर बता दिए, कितने का आपको टारगेट रखना, सब कुछ बातें बता दी है। अब जो भी आपका सवाल हो तो नीचे कमेंट कर दो, नहीं तो हम telegram पर आ गए, Gee Study हम telegram अकाउंट है, आप जाकर सर्च कर लेना, आपको मिल जाएगा। एंड कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना अपनी राय दोस्तों। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखना। जय हिंद।